नमस्कार, जय हिंद। मैं सुजीत पांडे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं ऑल Exam Guide Guru के यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, पोलिटी के 40 MCQ लेकर आया हूं। फ्री प्रैक्टिस टेस्ट है, आपको 30 लाने हैं, बिल्कुल 30 लाने ही हैं। कैसे भी करके सोच लीजिए कि कम से कम 30 सही करना है, तभी तो एग्जाम निकलेगा मेरे दोस्त। तैयार हो जाओ, एक एक क्वेश्चन बिल्कुल बहुत शानदार शानदार है। बीच बीच में मैं आपसे कुछ क्वेश्चंस पूछूंगा, उनके आंसर देते चलना। 40 MCQ ये हैं और 8 से 10 क्वेश्चन पूछ लूंगा, करीब 50 क्वेश्चन हो जाएंगे हमारे, ठीक है, 10 से 12 मिनट में। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। प्लीज पहले से ही लाइक कर दीजिए, बीच में आप लोग क्वेश्चन पढ़ेंगे या लाइक का बटन दबाएंगे तो प्लीज लाइक जरूर कर दीजिए। अभी से स्टार्ट करते हैं हमारे वीडियो को। पहला क्वेश्चन देखिए क्या लिखा हुआ है, भारत के संविधान के अंतर्गत किसी व्यक्ति को डैश, तो यहां पर सही आंसर क्या हो जाएगा, केवल विधि द्वारा निर्धारित रीति के अनुसार जीवन तथा स्वतंत्रता से वंचित किया जा सकता है। ऑप्शन नंबर सी सही आंसर है। अगला प्रश्न देखिए, उसमें पूछा गया है आपसे मौलिक अधिकारों का मुख्य उद्देश्य क्या है इनमें से, जो आपको ऑप्शंस दिए गए हैं। तो यहां पर सही आंसर आपका हो जाएगा व्यक्ति की स्वतंत्रता को सुनिश्चित करना, मतलब ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, ये रहा आपकी स्क्रीन पर, आपसे पूछा गया है निम्न लेखों में से कौन सा व्यक्ति स्वतंत्रता का संरक्षक है, तो व्यक्ति स्वतंत्रता का संरक्षक आपका बंदी प्रत्यक्षीकरण, ऑप्शन नंबर सी यहां पर सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, ये रहा आपकी स्क्रीन पर, आपसे पूछा गया है निम्नलिखित में से कौन सा अधिकार भारत में केवल नागरिकों को ही उपलब्ध है, बाकी किसी को नहीं, बाहर के जो लोग आएंगे। तो ये सभी भाषण की स्वतंत्रता है, समुदाय एवं संघ बनाने की अधिकार है, बिना शास्त्र शांतिपूर्वक एकत्रित होने की स्वतंत्रता है, बिना शस्त्र होगा, ये शास्त्र गलत लिख गया, टाइपिंग मिस्टेक है। उपरोक्त सभी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, ये रहा आपकी स्क्रीन पर, आपसे पूछा गया है भारतीय संविधान के, भारतीय संविधान में प्रदत्त मूलभूत अधिकारों को निलंबित करने वाली सत्ता कौन सी है, तो केवल और केवल संसद कर सकती है अधिकारों को निलंबित। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। आपको मुझे कमेंट करके बताना है कि आंतरिक सुरक्षा से संबंध में इमरजेंसी किस अनुच्छेद के तहत लगाई जा सकती है, आंतरिक सुरक्षा की दृष्टि से। अगला क्वेश्चन देखिए, संविधान द्वारा प्रदत्त मौलिक अधिकारों में संशोधन करने का अधिकार किसे है, तो मौलिक अधिकार में केवल संसद संशोधन कर सकती है। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्न लेखों में से कौन सा व्यक्ति स्वतंत्रता का संरक्षक है, तो यहां पर सही आंसर हो जाएगा बंदी प्रत्यक्षीकरण लेख, अभी आपसे पूछा था इसके जस्ट पहले। भारतीय संविधान के अंतर्गत मौलिक अधिकारों को लागू करने के लिए कौन उत्तरदायी होता है, तो मौलिक अधिकार को लागू करने के लिए ए और बी, मतलब उच्च न्यायालय और सभी न्यायालयों का जो है काम रहता है कि भैया मौलिक अधिकारों को लागू करना, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, ये आपकी स्क्रीन पर आपसे पूछा गया है राज्यों को भाषा के आधार पर गठित करने हेतु 1948 में गठित प्रथम आयोग कौन सा था, तो सही आंसर हो जाएगा जस्टिस एम के धर आयोग, ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, मौलिक अधिकारों के उल्लंघन के लिए किसी भी नागरिक को सीधे सर्वोच्च न्यायालय में जाने का अधिकार संविधान के किस अनुच्छेद से मिलता है? तो आप सुप्रीम कोर्ट में जा सकते हो अनुच्छेद नंबर 32 से, यदि आपके मौलिक अधिकारों का कोई उल्लंघन करता है तो। संविधान द्वारा प्रदत्त सांस्कृतिक एवं शिक्षण अधिकारों का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो यह है अल्पसंख्यकों को अपनी संस्कृति बनाए रखने में सहायता देना। अगला क्वेश्चन देखिए, ये रहा आपकी स्क्रीन पर, आपसे पूछा गया है इस समय संपत्ति का अधिकार कौन सा अधिकार है? वस्तुतः है तो वस्तुतः है कानूनी अधिकार, ऑप्शन नंबर ए यहां पर सही आंसर हो जाएगा। सरकार ने अस्पृश्यता को समाप्त करने के लिए संविधान को के किस अनुच्छेद के अंतर्गत कार्रवाई की? तो यहां पर सही आंसर हो जाएगा अनुच्छेद नंबर 17। भारत सरकार ने भारत रत्न तथा पद्मश्री की उपाधियां संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत प्रारंभ करी हैं? तो अनुच्छेद 18 में लिखा है, यदि आपसे कोई पूछे कि भारत रत्न और पद्मश्री। निवारक निरोध अधिनियम किस अधिकार पर प्रतिबंध लगाता है? तो निवारक निरोध अधिनियम स्वतंत्रता का अधिकार, ऑप्शन नंबर सी यहां पर सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन बहुत ही शानदार है, पूरे क्वेश्चन देखना 40 के 40, बहुत ही अच्छे क्वेश्चन है। शोषण के विरुद्ध अधिकार के अंतर्गत है, तो यहां पर सही आंसर हो जाएगा ये सभी। मनुष्य के क्रय विक्रय पर प्रतिबंध लगाया गया, बेगार पर प्रतिबंध, प्रतिबंध और 14 वर्ष से कम आयु के बच्चों को कारखाने इत्यादि में काम करने पर प्रतिबंध। अगला क्वेश्चन देखिए, आपसे पूछा गया है भारत का नागरिक बनने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी शर्त गलत है? तो यहां पर सही आंसर हो जाएगा संपत्ति अर्जन द्वारा आप नागरिकता नहीं बन सकते कि भैया यहां पर आके खूब पैसा कमा लो तो आपको यहां का नागरिक बना दिया जाएगा। संविधान के अनुच्छेद 19 में दी गई स्वतंत्रताओं में से कौन सी स्वतंत्रता को समाप्त कर दिया? तो अनुच्छेद 19 में समाप्त कर दिया गया था आपका संपत्ति का अधिकार पहले था जिसको समाप्त कर दिया है। आपको कमेंट करके बताना है कि अब संपत्ति के अधिकार को कहां पर जोड़ दिया गया है, डाल दिया गया है, ठीक है, कमेंट करके बताना किस प्रकार का अधिकार है संपत्ति का अधिकार। अभी आपसे पूछा भी था, यदि आपको याद होगा तो आप बता दोगे। स्वतंत्रता के अधिकार को किस आधार पर सीमित किया जा सकता है? तो सही आंसर हो जाएगा उपयुक्त सभी के आधार पर। कौन कौन सा? राज्य की सुरक्षा के हित में कर सकते हैं, दूसरे देशों के साथ मित्रतापूर्व पूर्ण संबंध बनाने के लिए कर सकते हैं और सार्वजनिक व्यवस्था के लिए कर सकते हैं। कुल मिला के जब उनको करना होगा वो कर ही लेंगे। डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने किस मौलिक अधिकार को संविधान के हृदय तथा आत्मा की संज्ञा दी है? तो सही आंसर हो जाएगा आपका संवैधानिक संरक्षण का अधिकार, ऑप्शन नंबर सी। संपत्ति के अधिकार को मौलिक अधिकारों की सूची में किस संशोधन द्वारा हटाया गया? तो यहां पर सही आंसर हो जाएगा चवालीसवें संशोधन में संपत्ति के अधिकार को मौलिक अधिकार से हटा दिया गया था। भारत की नागरिकता के लिए प्रार्थना पत्र देने से पूर्व किसी भी व्यक्ति का भारत में कितनी अवधि का निवास आवश्यक है? तो कम से कम सात वर्ष रहना चाहिए, अब दस वर्ष हो गया है। भारत का संविधान कैसा है? तो यहां पर सही आंसर हो जाएगा एक हरी नागरिकता, मतलब केवल भारत के नागरिक रहोगे, नहीं तो यदि किसी और देश में जाके नागरिकता ले लोगे तो आपकी नागरिकता भारत से समाप्त हो जाएगी। अगला क्वेश्चन, कौन सी संस्था देश की पंचवर्षीय योजना को स्वीकृति प्रदान करने वाली सर्वोच्च संस्था है? तो सही आंसर हो जाएगा राष्ट्रीय विकास परिषद। यह क्वेश्चन कई बार पूछा गया है। किसकी सिफारिश पर भारत की संचित निधि से राज्यों को सहायता अनुदान दी जाती है? तो सही आंसर हो जाएगा वित्त आयोग, यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। मंत्रिमंडल सचिवालय किसके अधीन है? तो सही आंसर हो जाएगा प्रधानमंत्री के अधीन है। अगला क्वेश्चन देखिए, भारत की सर्वप्रथम चलती फिरती अदालत का शुभारंभ कहां हुआ है? तो हरियाणा में हुआ है सर्वप्रथम चलती फिरती अदालत का शुभारंभ। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, शिशुओं के अधिकारों के संरक्षण से संबंधित राष्ट्रीय आयोग सभापति कौन है? तो यहां पर सही आंसर हो जाएगा शांता सिन्हा। इसको एक बार देख लेना, अपडेट कर लेना इस क्वेश्चन को, ठीक है। इस क्वेश्चन को स्टार मार्क कर देता हूं मैं, कमेंट बॉक्स में आपको इस क्वेश्चन का आंसर बता दूंगा। अगला क्वेश्चन देखिए, किस राजनीतिक दल को हाल ही में राष्ट्रीय दल के रूप में मान्यता प्राप्त हुई है? तो राष्ट्रीय जनता दल को भी अब रा, राष्ट्रीय दल के रूप में मान्यता प्राप्त हो गई है। आपको मुझे बताना है, बंगाल, पश्चिम बंगाल ममता दीदी को जानते हो ना, टीएमसी राष्ट्रीय दल है या नहीं, कमेंट करके बताना है, ठीक है। तृणमूल कांग्रेस जो है राष्ट्रीय दल है या नहीं, कमेंट करके बताना है, ठीक है। देखते हैं कितने लोगों को इस क्वेश्चन का आंसर पता है। निम्नलिखित में से किस मुख्य न्यायाधीश को राष्ट्रपति पर पद पर आसीन होने का गौरव प्राप्त है? तो एक मुख्य न्यायाधीश थे, नाम क्या था, एम हिदायतुल्ला, ये राष्ट्रपति भी बने थे। आपको मुझे कमेंट करके बताना है अभी मुख्य न्यायाधीश कौन है हमारे, चीफ सीजेआई बोलते हैं, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया अभी कौन है। देखते हैं कितने लोग करंट अफेयर से वाकिफ हैं। राष्ट्रपति का चुनाव लड़ने की अधिकतम आयु कितनी होगी? तो सही आंसर हो जाएगा कोई भी सीमा नहीं दी हुई है, संविधान के अनुसार होता है तो संविधान में कोई भी सीमा नहीं दी हुई है राष्ट्रपति के चुनाव के लिए। कमेंट करके बताइए प्रधानमंत्री बनने के लिए न्यूनतम आयु, पीएम बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए। अगला क्वेश्चन देखिए, ये आपकी स्क्रीन पर आपसे पूछा गया है, निम्न में से किसने राष्ट्रपति पद ग्रहण करने के पूर्व भारत रत्न ही प्राप्त कर लिया था? तो सही आंसर है डॉक्टर एस राधाकृष्णन। इनका जन्म दिवस कब है किसी को पता है तो कमेंट करके बताओ, है ना। राष्ट्रपति के चुनाव से संबंधित झगड़ों का निर्णय कौन करता है? तो सही आंसर हो जाएगा सर्वोच्च न्यायालय, सुप्रीम कोर्ट या उच्चतम न्यायालय, ये तीनों एक ही वर्ड है, याद रखना। अगला क्वेश्चन देखिए, भारतीय गणराज्य का दूसरा राष्ट्रपति कौन था? तो दूसरे नंबर के राष्ट्रपति थे डॉक्टर एस राधाकृष्णन। निम्न में से कौन सा राष्ट्रपति अपने पद पर दो कार्यकाल के लिए बना रहा? तो सही आंसर हो जाएगा डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, राष्ट्रपति का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? तो सही आंसर हो जाएगा पांच वर्ष का होता है राष्ट्रपति का कार्यकाल। राष्ट्रपति पद के लिए प्रत्याशी की आयु कम से कम होनी चाहिए, तो यहां पर सही आंसर हो जाएगा पैंतीस, थर्टी फाइव ईयर। अगला क्वेश्चन देखिए, राष्ट्रपति पद के लिए चुनाव किसके द्वारा कराया जाता है? तो यहां पर सही आंसर हो जाएगा आपका भारत के निर्वाचन आयोग द्वारा कराया जाता है। निम्न में से कौन राष्ट्रपति के चुनाव में भाग नहीं लेता? तो सही आंसर हो जाएगा विधान परिषद के सदस्य, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। और आज का अंतिम क्वेश्चन है, संविधान केंद्र संविधान केंद्र सरकार की समस्त कार्यकारिणी शक्तियों किसे प्रदान करता है? तो केंद्र सरकार की समस्त कार्यकारिणी शक्तियां राष्ट्रपति को प्रदान करता है, ठीक है। ये लो सरप्राइज क्वेश्चन, इसका आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके देना कि संविधान के किस संशोधन से, संविधान के किस संशोधन ने नीति निदेशक तत्वों सिद्धांतों को मौलिक अधिकारों को प्राथमिकता दी थी। कमेंट करके इस क्वेश्चन का आंसर दीजिएगा। आपको चारों ऑप्शन दिख रहे होंगे ए बी सी डी। देखते हैं कितने लोग इस क्वेश्चन का आंसर दे पाते हैं। करीब चालीस में से आपके कितने क्वेश्चन सही हैं ये भी कमेंट करके बताइएगा। और वीडियो अच्छा लगा तो शेयर कर दो, प्लीज शेयर कर देना। और कैसा लगा वीडियो ये भी कमेंट करके बता दो। आगे ऐसे वीडियो चाहिए तो जरूर मिलेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद, आपका दिन बहुत बहुत शुभ हो। बहुत बहुत धन्यवाद।